नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे kitchen Khurana with love Shuv. आज मैं बनाने जा रही हूँ rava uthapam. इसको बनाना बड़ा ही आसान है। चैनल पे नए हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिए ताकि सभी रेसिपी का नोटिफिकेशन आप तक जल्दी से आता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने एक बोल ले लिया है। सबसे पहले इसमें ऐड करेंगे कर्ड। यहाँ पे मैंने दो कटोरी कर्ड डाला है और इसको हमने अच्छे से विस्क की मदद से फेंट लेना है। उसके बाद जाएगी सूजी। यहाँ पे मैं डेढ़ कप सूजी का इस्तेमाल कर रही हूँ, तो ये डेढ़ कप सूजी जाएगी इसमें और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो इसको हमने चेक कर लेना है कि इसकी कंसिस्टेंसी कितनी थिक है, उस हिसाब से हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो धीरे धीरे करके हमने इसको विस्क करना है और इसमें पानी ऐड करते जाना है। तो इसको थोड़ी देर के लिए फिर हम रेस्ट के लिए रख देंगे ताकि सूजी अच्छे से हमारी फूल जाए और जब हम उत्तपम बनाएं तो अच्छे से हमारे उत्तपम बन जाए। तो ये हमारा सूजी का घोल अच्छे से रेडी हो चुका है। तो अभी इस बैटर को हम ढक्कन लगा के बंद कर देंगे और इसको कम से कम हम 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे और 10 मिनट के बाद वापस हम चेक करेंगे तो सूजी हमारी काफ़ी अच्छे से फूल चुकी है। अभी हम इसमें कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे, अच्छे से मिक्स करके देख लेते हैं। सूजी काफ़ी सॉफ्ट हो चुकी है इस वक्त। अभी इसमें जाएगी कटी हुई शिमला मिर्च। यहाँ पे मैंने एक शिमला मिर्च ली है और उसको चॉप करके ले लिया है। उसके बाद जाएगा प्याज। एक बड़ा साइज़ का प्याज लिया है मैंने और उसको भी चॉप करके ले लिया है। उसके बाद जाएगा टमाटर। एक टमाटर यूज़ किया है यहाँ पे मैंने और उसको भी चॉप करके डाल देना है। उसके बाद हरी मिर्ची अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं आप। कुछ स्पाइसेस, सबसे पहले जाएगा नमक स्वाद के अनुसार, थोड़ा सा काली मिर्ची का पाउडर इसमें डाल रही हूँ। सभी इंग्रेडिएंट को अच्छे से हमने मिक्स कर देना है। तो इस वक्त हमने ये चेक कर लेना है कि आपकी कंसिस्टेंसी अगर तो थिक है तो इसमें आप पानी ऐड करके कंसिस्टेंसी को सेट कर सकते हैं। तो अभी एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है मेरे पास। तो चलिए अभी हम उत्तपम बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने एक नॉन स्टिक पैन ले लिया है।
पैन गरम हो चुका है तो अभी इसमें हम ऐड करेंगे बटर। आप घी या तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, पर बटर से काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा इसका। बटर थोड़ा सा मेल्ट हो रहा है तो इसको हमने अच्छे से स्प्रेड कर देना है पूरे पैन में। बटर अच्छे से स्प्रेड हो चुका है। अभी हम इसमें डालेंगे अपने रवा का बैटर। मैंने एक कटोरी ले लिया है और इसको हमने अच्छे से पैन में फैला देना है और ढक्कन बंद करके इसको रख देंगे ताकि हमारा जो है उत्तपम अच्छे से फूल जाए। ये देखिए काफ़ी अच्छे से फूल चुका है ये। तो अभी हम इसको फ्लिप कर लेंगे, इसकी साइड चेंज करके देख लेते हैं। देखिए काफ़ी अच्छे से पक चुका है। तो दूसरी साइड से भी हमने ऐसे ही अच्छे से इसको सेक करके पका लेना है। अभी हमारा जो है उत्तपम बन के तैयार हो चुका है, दोनों साइड से बिल्कुल अच्छे से पक चुका है। तो इसको बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, क्योंकि सूजी को हम जब हम रेस्ट करते हैं दस मिनट के लिए तो उसमें काफ़ी फूल जाती है। उसके बाद जैसे ही हम ढक्कन लगाते हैं तो अच्छे से ये हमारा पक जाता है। तो दोस्तों हमारी ये rava uthapam की रेसिपी बनके तैयार है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप भी बनाओ और फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। Thank you.